Hello guys, welcome back to my channel Harleen Ki Duniya में आपका स्वागत है। तो आज हम बनाने वाले हैं Sindhi Bhuga Rice, जिसकी recipe बहुत ही आसान है। आप इसको बिल्कुल आसानी से पाँच से दस मिनट में उसको बना सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। भुगा Rice बनाने के लिए मेन इंग्रेडिएंट है वो है यहाँ पे ऑनियन। तो यहाँ पे मैंने दो ऑनियन ले लिए हैं, दो क्लोव्स ले ली हैं और एक तेज पत्ता। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैं, मैंने ऑनियन को लंबा लंबा कट कर दिया है। अब कुकर में हम दो बड़े table spoon, not table spoon, दो बड़े स्पून ऑयल डालेंगे और इसमें हम दो लविंग डाल देंगे। आप चाहे तो इसको कढ़ाई में भी बना सकते हैं। अब हमें इस, हमने इस गरम तेल में ऑनियन डाल दिया है। इसको हमें अच्छी तरह से पकाना है। जब तक ये ऑनियन डार्क ब्राउन ना हो जाए तब तक कंटिन्यू इसको पकने देना है, बीच-बीच में स्टर करते जाना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं अभी भी ये उतना ब्राउन नहीं हुआ है। यहाँ पे आप देखिए अब धीरे-धीरे ये गोल्डन ब्राउन होता हमको दिख रहा है। फिर भी हम इसको थोड़ी देर और पकाएंगे। मैंने Rice को पहले से ही भिगो के रख दिया है, चार पांच पानी में मैंने इसको वॉश कर दिया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारा ऑनियन काफ़ी ज़्यादा ब्राउन हो गया है। तो अब मैं इसमें रेड चिली पाउडर डाल दूँगी। आपको एक बात याद रखनी है, इसमें हमें हल्दी नहीं डालना है। इस Rice में जो भी कलर आएगा वो रेड चिली पाउडर का ही कलर आता है। अगर आप चाहें तो इसमें गरम मसाला पाउडर भी डाल सकते हैं। ये Sindhi Bhuga Rice हर एक सिंधी की फेवरेट डिश है। इसके साथ आलू तो बनते ही बनते हैं। इस वीडियो में मैंने दिखाया है आपको। तो यहाँ पे हम इसमें नमक ऐड कर देंगे और पानी आपके चावल आपको कैसे पकाने हैं उसके हिसाब से डाल दीजिए। यहाँ पे मैंने डेढ़ ग्लास पानी डाला है और उसको अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। स्वाद अनुसार नमक ऐड कर देंगे और इसको हम दो विसल आने तक पकाएंगे और फिर तीन चार मिनट तक धीमी आंच पे पकने देंगे। यहाँ पे मैंने तेज पत्ता भी ऐड कर दिया है। तो अभी हम वेट करेंगे कि दो विसल हो जाएं। तो लीजिए रेडी हैं हमारे Sindhi Bhuga Rice। आप इसका कलर देख सकते हैं, एकदम ब्राउन, गोल्डन ब्राउन जैसा अच्छा सा कलर निकल के आया है और Rice भी एकदम खिले खिले बने हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एक एक दाना कितना खिला हुआ बना है। तो बस और देर किस बात की है, अभी हम उसको सर्व कर देंगे।
जैसा कि आप देख पा रहे हैं Rice यहाँ पे। और हाँ, सिंधी लोग इसके साथ आलू बनाते ही बनाते हैं, तो मैंने भी आज यहाँ पे आलू फ्राई कर दिए हैं। तो चलिए लंच की थाली रेडी कर देते हैं। सबसे पहले हम ऐड करेंगे हमारे फेवरेट भुगा Rice, क्योंकि इसमें हम ऑनियन को बहुत सारा भूनते हैं इसलिए इसको भुगा Rice बोलते हैं। साथ में सर्व करेंगे आलू, और सिंधी हैं हम तो पापड़ तो हम कैसे भूल सकते हैं, तो साथ में सर्व किया पापड़। तो लीजिए रेडी है Sindhi Bhuga rice with aloo. Bye bye, take care. So आपको हमारा वीडियो पसंद आया कि नहीं वो मैसेज करके ज़रूर से बताइएगा। Bye bye.